नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही। आरोही के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। अगर आप मैगी पास्ता के दीवाने हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है। बिल्कुल अलग तरीके से बनाई गई है और खाने में इतनी अच्छी यम्मी तीखी चटपटी लगती है और बनती बहुत आसान तरीके से है। और इस वीडियो में छोटी छोटी ऐसी टिप्स दी है जो आप लोग को बहुत ज़्यादा यूजफुल लगेगी। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ऐसी ही न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपके लाइक से हमें बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। और वीडियो ज़रा सा भी अच्छी लगे ना तो दोस्तों और मित्रों में भी शेयर कर दीजिएगा। यहाँ पे पहली टिप्स ये है कि इस रेसिपी के लिए जो भी सब्जियाँ कट करेंगे तो सिंपल प्याज लीजिए, ढेर सारी सब्जियाँ नहीं चाहिए इस रेसिपी के लिए। बारीक प्याज कट करिए। इस रेसिपी के लिए आपको बारीक बारीक प्याज कट करनी है, मोटी मोटी बिल्कुल प्याज कट नहीं करने हैं। अब यहाँ पे मिर्ची को मैं अलग तरीके से काट रही हूँ। इससे होता यह है ना कि दिखने में बड़ा ज़्यादा खूबसूरत लगती है जब किसी चीज़ में हम डालते हैं तो। इस तरीके से आप अपने घर में कभी मिर्ची कट करके देखिएगा, सब खाने में जब डालोगे ना तो सब पूछेंगे कि मतलब समझ नहीं आता कि है क्या, लगती है जैसे भिंडी है, थोड़ी बड़ी बड़ी हो जाती है, दिखने में सुंदर लगती है और रेसिपी के ऊपर हम लोग सजाते हैं इसको तो रेसिपी में चार चाँद लग जाता है। तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है इस तरीके से मिर्ची को कट करना। हाथों में मिर्ची मेरे लग गई है, हाथों में मिर्ची लग जाती है तो नींबू लगा दीजिएगा और हैंड वाश करके सरसों का तेल लगा लीजिएगा, मिर्ची का या तो आटा गूँथ लीजिए तो हाथों से मिर्ची निकल जाएगी, तीखापन मतलब हट जाएगा। यहाँ पे देखिए पानी को अच्छे से बॉयल करना है और मैगी कितना बनाना है, एक पैकेट दो पैकेट आप ले लो। मैं एक पैकेट ही बना रही थी तो इसको चार मिनट बॉयल करेंगे, ठीक है। ये हो जाए अच्छे से मतलब पका लीजिए। तो चार मिनट बॉयल कीजिए और बॉयल करते समय एक चम्मच सरसों का तेल डाल दीजिए, चाहे तो कोई भी ऑयल डाल सकते हो। इससे होगा कि आपकी मैगी आपस में चिपकती नहीं है। तो ये छोटी छोटी टिप्स अगर आप लोग अपनाते हो तो कोई भी रेसिपी बहुत अच्छी बनेगी। अब यहाँ पे इसको छन्नी में छान देना और उसके बाद ठंडा पानी से धुलना ज़रूरी है ताकि उसके पकने का जो प्रोसेस है वो रुक जाए और एक दूसरे में वो चिपके भी नहीं। थोड़ी सी एक चम्मच तेल लगा देना और उसको रख देना मैगी को प्लेट में फैला देना थोड़ा सा ताकि एक दूसरे में ना चिपके। यहाँ पे लीजिए प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, थोड़ी सी नमक डाल रहे हैं। वैसे मैगी के मसाले में और मैगी में नमक थोड़ा होता है, लेकिन मैं थोड़ा नमक डाली हूँ। आप नमक कम खाते हैं तो नमक नहीं डालिएगा। यहाँ पे लेंगे मैं मैगी का मसाला, तो इसमें पड़ेगा ना भाई, तो वो डालेंगे। और अब एक चीज़ और करेंगे, इससे हमारी मैगी में बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आता है। तेल थोड़ा कम खाते हो तो कम ही लीजिए, ज़्यादा तेल नहीं, थोड़ा सा ही लीजिए और गरम करिए, खूब अच्छे से गरम कीजिए। अब इसके ऊपर डाल दीजिए। तो देखिए यहाँ पे प्याज बारीक कट करने के लिए इसीलिए कहा था, इतना गरम तेल है ना, थोड़ा सॉफ्ट हो जाती है तो खाते वक्त बहुत अच्छा टेस्ट लगता है, मतलब कच्चा प्याज ज़्यादा नहीं लगेगी बारीक कट करोगे तो। यहाँ पे थोड़ा सा नींबू डालना, क्योंकि ये lemon coriander maggi है तो भाई इसमें नींबू तो जाएगा ही जाएगा। ये देखिए इस तरीके से मिक्स करिए अपने टेस्ट के अनुसार, और नींबू थोड़ा आप कम ज़्यादा कर सकते हो। अच्छे से मिक्स करेंगे और एक दूसरे में मैगी बिल्कुल नहीं चिपकी है। जिस तरीके से हम लोगों ने बॉयल किया है, जिस तरीके से इसको हमने छान करके ठंडे पानी से धुला, फिर उसके बाद उसके ऊपर एक चम्मच तेल लगा दिया और प्लेट में अच्छे से रख देना। मैंने तुरंत ही किया तो ये नहीं चिपके थे, तो मैंने नहीं रखा था प्लेट में, छन्नी में ही ये ठंडे हो गए थे। ये देखिए इस तरीके से प्लेट में सर्व करेंगे। सच में मैंने जब अपने पति को बना के दिया तो उनको बहुत ज़्यादा पसंद आया, मुझे भी पसंद आया। वैसे मैं मैगी बहुत ज़्यादा नहीं खाती हूँ, लेकिन ये वाली मैगी मुझे पसंद आई, तो ज़रूर बनाइएगा। जब बनाइएगा ना तो कमेंट बॉक्स में आके बताइएगा ज़रूर कि कैसी लगी। तो ये देखिए बहुत ही यमी टेस्टी मैगी बनके तैयार हो चुकी है सिर्फ दो मिनटों में। तो ज़रूर बनाइएगा। ये मैगी यूँ ही viral नहीं हो रही है, सच में इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, तो आप बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी है। मिलेंगे अगली रेसिपी में, अगली वीडियो में। प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें और रेसिपी को अपने दोस्तों और मित्रों में शेयर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you. मिलेंगे अगली रेसिपी में। Thank you so much.